देखिए कल हमारा इंडियन मार्केट का क्या है, छुट्टी है। क्यों? क्योंकि कल के दिन क्या है, दशहरा है। तो दशहरा की आप लोगों को हार्दिक शुभकामनाएं। अब जो हमारा इंडियन मार्केट ओपन होगी वो होगी बुधवार के दिन। तो आप लोग देख सकते हैं Bank Nifty का चार्ट है ये। आज के दिन क्या हुआ, आज के दिन आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर मैंने आप लोगों को एक लेवल दिया था। मैंने कहा था इस लेवल के नीचे हम यहाँ पर क्या करेंगे, पुट बाय करेंगे। और कैसे बाय करेंगे सारा कंडीशन मैंने यहाँ पर आप लोगों को बता दिया था। मैंने कहा था फ्लैट खुलने के बाद इस लेवल को यहाँ पर ब्रेकडाउन कर देती है, तब हम यहाँ पर क्या करेंगे, इमीडिएट पुट बाय करेंगे। अगर आप लोगों ने कल वाला एनालिसिस का वीडियो नहीं देखा है ना तो जा कर के देख सकते हैं। देखिए मैं यहाँ पर कोई भी हवा हवाई के अंदर बातचीत नहीं करता हूँ, जब तक लॉजिक नहीं होता है तब तक मैं आप लोगों को यहाँ पर कुछ भी नहीं बताता हूँ। देखो भैया यहाँ पर टाइम पास करने से कोई फ़ायदा नहीं है। जब तक कोई चीज़ यहाँ पर सीखोगे नहीं तब तक मार्केट के अंदर प्रॉफिट नहीं बना पाओगे। ये मैं चैलेंज दे करके कहता हूँ आप लोगों को। अभी देखो बिल्कुल ध्यान से देखना, अभी देखो अभी जो Bank Nifty का डायरेक्शन है बिल्कुल ध्यान से देखना। यहाँ से हमारा एक ट्रेंड लाइन बन के आ रही है, जिस ट्रेंड लाइन को यहाँ पर Bank Nifty क्या कर रही है, फॉलो कर रही है। यहाँ पर देख सकते हो जितने बार इस ट्रेंड लाइन के ऊपर आई है टच खा करके यहीं से गिरावट दिखाई है। तो आप लोग देख सकते हैं पिछले तीन चार दिन से इसी ट्रेंड लाइन को Bank Nifty क्या कर रही है, फॉलो कर रही है। यहाँ पर देख सकते हो लॉजिक के साथ मैं आप लोगों को यहाँ पर दिखा रहा हूँ। ये देखो एक बार, दो बार, ये तीन बार, यहाँ पर चार बार देख सकते हो, खुद यहाँ पर देख सकते हो। लॉजिक को क्यों नहीं समझते हो? देख भैया यहाँ पर वीडियो सिर्फ पाँच से लेकर के दस मिनट तक की होती है। अगर तुम लोग इसको वॉच नहीं करते हो, इसको सीखते नहीं हो, तो फिर क्या करने आए हो मार्केट के अंदर। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल पर option trading technicalanalysis में। तो फटाफट से लाइक कर दे, लाइक करना बिल्कुल भी ना भूले, क्योंकि लाइक करने से हमें क्या मिलता है, सिर्फ हमें मोटिवेशन मिलता है। ना तो तुम्हारे जेब से कुछ चला जाता है, ना तो मेरे जेब में कुछ चला आता है। मैं आप लोगों को कई बार कहा हूँ। देख भैया अगर तुम लोगों को जहाँ पे परफेक्ट लगता है वहाँ पर जा सकते हो, ठीक है। हम यहाँ पर क्या करते हैं, प्रेडिक्शन करते हैं जो अगला दिन हमें कैसे ट्रेड सेटअप बनाना है, ठीक है। लेकिन तुम लोग तो सिर्फ यहाँ पर क्या करने आते हो, सिर्फ टाइम पास करने आते हो। जब तक सीखोगे नहीं तब तक मार्केट के अंदर प्रॉफिट नहीं बना पाओगे। ये हंड्रेड परसेंट चैलेंज दे करके कहता हूं मैं। अगर आप लोग चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन के ऑल पे क्लिक करना बिल्कुल भी ना भूले, जरूर क्लिक कर लें। अब चलिए बिना देरी करते हुए हम बुधवार का ट्रेड प्लान करते हैं।
अब यहाँ पर बिल्कुल लॉजिक को समझना, समझना हो तो समझ लेना, नहीं समझना हो तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। यहाँ पर देखो, अब यहाँ पर जो इम्पोर्टेंट लेवल निकल के आ रही है, जो कि अपने चार्ट के ऊपर भी मार्क कर लेना, ठीक है, जो कि लेवल निकल के आ रही है 43,590 का। मान लो अगर बुधवार के दिन Bank Nifty इस लेवल के ऊपर गैप अप ओपनिंग ले लेती है, जिसकी चांस बहुत ही कम है, एक परसेंट मान लो अगर इसके ऊपर गैप अप ओपनिंग ले लेती है, तो ऐसे कंडीशन में यहाँ पर तुम्हारे लोगों को क्या करना है, वेट करना है, इमीडिएट कॉल की एंट्री नहीं बनाना है, नहीं तो तुम लोग यहाँ पर ट्रैप के अंदर फंस सकते हो। लॉजिक को समझो। देखो जब भी इस लेवल के ऊपर आई है Bank Nifty, कितना बड़ा रैली दिखाई है, और आप लोग देख सकते हैं इस लेवल को मल्टीपल टाइम क्या किया है, टेस्ट किया है। देख सकते हो एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार, पांच बार, छह बार, और फाइनली यहाँ पर क्या किया, ब्रेकडाउन किया। तो ये लेवल हमारे लिए क्या है, बहुत ही मेजर रेजिस्टेंस है, बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल है ये हमारे लिए। इसे अपने चार्ट के ऊपर जरूर मार्क कर लेना। अगर इस लेवल के ऊपर गैप अप ओपनिंग ले लेती है ना, तो यहाँ पर आप लोगों को जल्दबाजी के अंदर कॉल की एंट्री नहीं लेना है, यहाँ पर एंट्री लेना है सिर्फ रिट्रेसमेंट पर ही एंट्री लेना है। क्या लेना है, रिट्रेसमेंट पर ही एंट्री लेना है। जब इस लेवल पर दोबारा रिट्रेसमेंट करने आती है और इस तरीके का पैटर्न को फुलफिल करती है, तब तुम लोग यहाँ पर सेफली कॉल बाय कर सकते हो और यहाँ तक टारगेट के लिए जा सकते हो, जो कि हमारा अगला रेजिस्टेंस होगा 43,740 का। यहाँ पर तुम लोग अपना प्रॉफिट को बुक कर सकते हो या तो फिर अपना एसएल को ट्रेल कर सकते हो। दूसरा कंडीशन यहाँ पर समझ लो, गैप अप ओपनिंग लेने के बाद जब इस लेवल पर इस तरीके का कंसोलिडेट करती है और यहाँ पर जब बॉक्स पैटर्न बनाती है, ध्यान से समझ ले, जब यहाँ पर कंसोलिडेट करके और यहाँ पर जब एक बॉक्स पैटर्न बनाएगी, उस बॉक्स पैटर्न को जब यहाँ पर ब्रेकआउट करेगी तो कॉल की एंट्री बनाना, ठीक है। जब इस बॉक्स पैटर्न को यहाँ पर ब्रेकडाउन करेगी तब यहाँ पर क्या बनाना है, पुट की एंट्री बनाना। और इस बॉक्स पैटर्न को या ब्रेकआउट या फिर ब्रेकडाउन करेगी, बढ़िया मूवमेंट देखने को मिल सकता है। तो इसीलिए इस लेवल को अपने चार्ट के ऊपर जरूर से जरूर मार्क कर लेना। अब मान लो यहाँ पर अगर बुधवार के दिन Bank Nifty यहाँ पर खुल जाती है, फ्लैट खुल जाती है, तो ऐसे कंडीशन में यहाँ पर क्या करना होगा, यहाँ पर करना होगा वेट। मैं तुम लोगों को यहाँ पर 15 मिनट के टाइम फ्रेम पर ले चलता हूँ। यहाँ पर बिल्कुल लॉजिक को समझना, ध्यान से समझना, टाइम फ्री होकर के समझना, ठीक है। देखो अगर यहाँ पर फ्लैट खुल जाती है ना, यहाँ पर फ्लैट खुल जाती है, तो ऐसे कंडीशन में यहाँ पर क्या करना होगा, यहाँ पर करना होगा वेट। फ्लैट खुलने के बाद जब इस लेवल को यहाँ पर ब्रेक डाउन कर देती है, जो कि लेवल निकल के आ रही है 42,930 का, अगर इस लेवल को यहाँ पर ब्रेक डाउन कर देती है फ्लैट खुलने के बाद, तब आप लोग यहाँ पर सेफली पुट बाय कर सकते हो, अन्यथा यहाँ पर बिल्कुल भी पुट नहीं बाय करना है, नहीं तो यहाँ पर तुम लोग ट्रैप के अंदर फंस सकते हो। आज से एक वीक पहले मैंने यहाँ पर एनालिसिस किया था, मैंने उसके अंदर आप लोगों को साफ-साफ कह दिया था, जा कर के देख लेना, अगर नहीं यकीन होता है ना तो जा कर के देख लेना अच्छे से। मैंने उस वीडियो के अंदर साफ-साफ कह दिया था, अगर चौवालीस हजार छह सौ का लेवल टूटती है तो Bank Nifty के अंदर 2000 से लेकर के 2500 तक का गिरावट दिखा सकती है। और तुम लोग यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर गिरावट दिखाई है कि नहीं दिखाई है, जा कर के देख और कमेंट कर करके बता मुझे, ठीक है। इसे ध्यान से सुन, बिल्कुल ध्यान से सुनना है, सुन नहीं तो जा, तेरे जैसे लोगों की यहाँ पर कोई भी जरूरत नहीं है, ठीक है। यहाँ पर टाइम पास करने के लिए आया है। फ्लैट खुलने के बाद जब इस लेवल को यहाँ पर ब्रेक डाउन कर देती है तब तुम लोग यहाँ पर सेफली पुट बाय कर सकते हो और यहाँ तक टारगेट के लिए जा सकते हो, जो कि हमारा नेक्स्ट सपोर्ट होगा बयालीस हजार सात सौ का। यहाँ पर आप लोग अपना प्रॉफिट को बुक कर सकते हो या तो फिर अपना एसएल को ट्रेल कर सकते हो। अब मान लो अगर बुधवार के दिन Bank Nifty यहाँ पर Gap Down खुल जाती है, जो कि लेवल है आप लोग यहाँ पर देख सकते हो बयालीस हजार नौ सौ तीस का, अगर इसके नीचे Gap Down खुल जाती है तो ऐसे कंडीशन में यहाँ पर क्या करना होगा भैया, यहाँ पर करना होगा वेट। ध्यान में रखना, Gap Down खुलने के बाद जब इस लेवल पर दोबारा रिट्रेसमेंट करने आती है, क्या करने आती है, दोबारा वहां पर बैठने आती है, पानी पीने आती है, खाना खाने आती है, तब तुम लोग यहां पर पुट बाय कर सकते हो और यहां तक टारगेट के लिए जा सकते हो। यहां पर तुम लोग अपना प्रॉफिट को बुक कर सकते हो या तो फिर अपना चढ़ावा को अच्छे से चढ़ा सकते हो। ध्यान में रहे, अगर बुधवार के दिन Bank Nifty इस जोन के अंदर ओपनिंग लेती है, जो कि जोन है बिल्कुल ध्यान से समझ लेना, तैंतालीस हजार पाँच सौ नब्बे से लेकर के तैंतालीस हजार नौ सौ तीस का जो ये जोन है, ये क्या है, पूरा का पूरा ट्रैप जोन है। अगर इस जोन के अंदर ट्रेड करती है बुधवार के दिन Bank Nifty, तो आप लोगों को यहाँ पर बिल्कुल भी कॉलर पुट के चक्कर में नहीं पड़ना है, नहीं तो आप लोगों का यहाँ पर नुकसान हो सकता है। अब तुम लोग यहाँ पर देख सकते हो निफ्टी 50 का चार्ट है। अब जो निफ्टी 50 के अंदर इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है, जो कि अपने चार्ट के ऊपर अच्छे से मार्क कर लेना, जो कि लेवल निकल के आ रही है 19,480 का। देख सकते हो यहाँ पर लॉजिक है, लॉजिक है, लॉजिक को देख, यहाँ पर लॉजिक क्या है देख। इस लेवल के ऊपर निफ्टी 50 गैप अप ओपनिंग हुई और उसके बाद देख सकता है यहाँ पर कितना बड़ा अपरेली दिखाया। तो ये हमारे लिए क्या है, इंपॉर्टेंट लेवल है। यहाँ से देख सकता है मल्टीपल टाइम जो है यहाँ से सपोर्ट और रेजिस्टेंस लिया गया है। यहाँ पर खुद देख सकता है तुम लोग, मुझे यहाँ कहने की जरूरत नहीं है। और आज के दिन इस लेवल को यहाँ पर क्या कर दिया, ब्रेक डाउन कर दिया और देख सकता है कितना बड़ा गिरावट दिखाया है और आगे भी देखने को मिल सकता है। तो अगर मान लो यहाँ पर एक परसेंट दो परसेंट अगर बुधवार के दिन निफ्टी फिफ्टी इस लेवल के ऊपर गैप अप ओपनिंग ले लेती है ना, तो यहाँ पर अपनी साइकोलॉजी को क्या रखना, बाइंग साइड के तरफ बिल्कुल भी मत रखना। यही तो तू लोग गलती करता है जो तेरे लोगों को समझ में नहीं आती है। अगर इस लेवल के ऊपर गैप अप ओपनिंग ले लेती है ना, तो यहाँ पर कॉल एंट्री मत ले लेना, नहीं तो तुम्हारा यहाँ पर लॉस हो सकता है। यहाँ पर सिर्फ कॉल की एंट्री लेना है, रिट्रेसमेंट पर क्या लेना है, रिट्रेसमेंट पर जब इस लेवल पर दोबारा बैठने आती है, पानी पीने आती है, खाना खाने आती है, समझ गया ना तू। अब यहाँ पर जब दोबारा आती है तब यहाँ पर तेरे लोगों की कॉल की एंट्री लेना है, अदरवाइज नहीं लेना है। और टारगेट रह सकता है यहाँ तक का, जो कि अपने चार्ट के ऊपर मार्क कर लेना 19,580 का। यहाँ पर तुम लोग अपना प्रॉफिट को बुक कर सकते हो या तो फिर अपना चढ़ावा को अच्छे से चढ़ा सकते हो। अब मान लो अगर बुधवार के दिन निफ्टी फिफ्टी इस लेवल के ऊपर गैप अप ओपनिंग लेने के बाद इस लेवल पर सस्टेन नहीं कर पाती है, तो ऐसे कंडीशन में यहाँ पर क्या करना होगा, यहाँ पर करना होगा वेट, ठीक है। यहाँ पर गैप अप ओपनिंग लेने के बाद जब यहाँ पर एक बॉक्स पैटर्न बनाएगी, क्या बनाएगी, बॉक्स, बॉक्स समझता है ना, ये देखिए यहाँ पर बॉक्स बना दी और इस बॉक्स पैटर्न को जब यहाँ पर ब्रेकआउट करेगी तब तुम लोग यहाँ पर कॉल की एंट्री ले सकते हो, या फिर इस बॉक्स पैटर्न को जब यहाँ पर ब्रेकडाउन करेगी तब तुम लोग यहाँ पर क्या ले सकते हो, पुट की एंट्री ले सकते हो। और दोनों ही कंडीशन में तगड़ा प्रॉफिट देखने को मिल सकता है। अब मान लो अगर बुधवार के दिन निफ्टी फिफ्टी यहाँ पर फ्लैट खुल जाती है तो ऐसे कंडीशन में यहाँ पर क्या करना होगा भैया, ज्यादा समझदार है, पहले देख यहाँ पे, ठीक है। अगर यहाँ पर फ्लैट खुल जाती है ना तो ऐसे कंडीशन में तुम लोगों को बिल्कुल भी कॉल और पुट की रिस्क नहीं लेना है, नहीं तो तुम्हारा यहाँ पर चढ़ावा चढ़ने वाला है। बिल्कुल ध्यान से समझ ले, ठीक है। फ्लैट खुलने के बाद जब इस लेवल को यहाँ पर ब्रेक डाउन करेगी, ब्रेकआउट के बारे में तो मैंने बता ही दिया, जो इस लेवल को यहाँ पर ब्रेकआउट करेगी जो कि लेवल है 19,480 का, फ्लैट खुलने के बाद इसको अगर ब्रेकआउट करती है तब तुम लोग यहाँ पर बिल्कुल ध्यान से समझ ले, बिल्कुल ध्यान से समझ ले। फ्लैट खुलने के बाद जब इस लेवल को यहाँ पर ब्रेकआउट करेगी जो कि लेवल है 19,480 का, तब तुम लोग यहाँ पर सेफली कॉल बाय कर सकते हो। और फ्लैट खुलने के बाद जब इस लेवल को यहाँ पर ब्रेकडाउन करेगी जो कि लेवल निकल के आ रही है 19,140 का, तब तुम लोग यहाँ पर सेफली पुट बाय कर सकते हो और यहाँ तक टारगेट के लिए जा सकते हो जो कि लेवल निकल के आ रही है। नेक्स्ट लेवल यहाँ पर बिल्कुल ध्यान से समझ ले 19,030 का, जो कि एक साइकोलॉजी का भी लेवल है। यहाँ पर तू लोग प्रॉफिट को बुक कर सकता है और यहाँ पर अपना चढ़ावा को चढ़ा सकता है। अब मान लो अगर बुधवार के दिन निफ्टी फिफ्टी इस लेवल के नीचे गैप डाउन खुल जाती है जो कि लेवल है 19,150 का, अगर इस लेवल के नीचे Gap Down खुल जाती है ना, तो ऐसे कंडीशन में तुम लोगों को यहाँ पर क्या करना होगा, Gap Down खुलने के बाद जब इस लेवल पर दोबारा रिट्रेसमेंट करने आती है और बियरिश कैंडल के अंदर स्ट्रेंथ दिखाई दे देती है तुम लोगों को अच्छे से, तब तुम लोग यहाँ पर सेफली पुट बाय कर सकते हो और यहाँ तक टारगेट के लिए जा सकते हो। ध्यान में रहे, अगर बुधवार के दिन निफ्टी 50 इस जोन के अंदर ट्रेड करती है, जो कि जोन है 19,480 से लेकर के 19,150 तक का जो ये जोन है, ये क्या है, पूरा का पूरा ट्रैप जोन है। इस जोन के अंदर आप लोगों को बिल्कुल भी कॉलर पुट के चक्कर में नहीं पड़ना है, नहीं तो आप लोग यहाँ पर ट्रैप के अंदर फंस सकते हो। तो आशा करता हूँ बैंक निफ्टी, निफ्टी 50 की सारे लेवल आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गई होगी। आप लोग अपने चार्ट के ऊपर ये सारे लेवल मार्क कर लें ताकि आप लोगों को बुधवार के दिन कामकाज आ सकती है। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।